देंगो का प्रकोप इस साल देश और दुनिया में कहर मचा रहा है अगस्त के आखिर तक पूरी दुनिया में 12 लाग से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं और करीब 7,000 लोगों की मौत हो चकी है ये पिछले साल दर्ज देंगो के मामलों में दोगुना से भी ज्यादा है विश्वस्वास्त संगठन के आखड़ों के मताबिक देंगो के मामलों की संख्या हर साल बढ़ रही है डिन्वी कि तिनेरी związ दौनी रवाभी करूं इन का कायज है और देस्ट कर्वार्दीम देह पक्राइ़ एडीज एजिप्टी मच्छर के काटने से डेंगू होता है देंगू के लक्षन आम तोर पर माल्ड होते हैं लेकिन बाद में ये जान लेवा हो सकता है साल 2019 में भारत में डेंगू के करीब एक लाग 57,000 मामले दर्ज किये गए और इससे 166 मौते हुई 2023 में ये आंक्रे बढ़कर 2,89,000 पहुँच गए और 485 मौते हुई वहीं इस साल के मध्य तक देश में करीब 3,20,000 से ज़्यादा मामले सामने आ चुके हैं और 32 लोगों की मौत हो चुकी है So dengue, dengue disease is a viral fever that is spread by the bite of a typical of a specific mosquito called the Aedes aegypti mosquito एक्सपोर्ट के मताबिक बढ़ता शहरी करण जलवायू परिवर्धन और बढ़ती आबादी की वज़े से डेंगू के मामलों में उच्छा लाया है। शहरी इलाकों में घनी आबादी एडीज जिप्टी मच्छरों को पनपने में बड़ी वज़े बन रही है। खास कर गर्मी और मानसून में बारिश के बार डेंगू का संक्रमन तेजी से बढ़ा है। बढ़ते टेंपरेचर की वज़े से मच्छरने एलाकों में तेजी से फैल रही है। इससे ये बिमारी और गंभीर होती जा रही है। Climate change brings in rise in temperature, surface temperatures and rise in humidity and a hot warm air holds more humidity. So humidity and temperatures are both rising because of global climate change and they are creating more of favorable conditions for this mosquito Aedes aegypti to breed in water. So one is that, the other is unorganized urbanization which is spreading. So as I said that this mosquito doesn't breed anywhere, it breeds within and around our habitation where we live. Dengu को रोकने के लिए ऐसी जगहों को खत्म करना होगा जहां मच्छर प्रजनन करते हैं। साथ ही मच्छरों की काटने से बचाव और public health system को मजबूत करना होगा। आला कि Dengu का टीका दुनिया भर में पहले ही मौजूद है। महीं भारत अपनी खुद की वैक्सीन बनाने के बेहत करीब है। करते हैं।